Hindustan horses Dangal YouTube channel में फेसबुक पेज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कुलशेखर दुबे। आज बहुत दिनों के बाद मैं एक शानदार घोड़े का वीडियो लेकर आया हूं। आप सभी लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। ये जो ग्राउंड देख रहे हैं, ये हरदी मेला जो मुजफ्फरपुर बिहार में लगता है, वही मेला ग्राउंड है। और यहाँ पे 10 फरवरी 2024 को रेस का आयोजन है, जिसमें काफ़ी संख्या में घोड़े यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। उत्तरी बिहार में ये मेला मुजफ्फरपुर में लगता है और इस मेला के मालिक राकेश सिंह उर्फ मंटू सिंह मुखिया जी हैं। और अभी सुरंग पचकल्याण घोड़े को आप ग्राउंड पर देख रहे हैं। ये घोड़ा है सैयद फरहान अहमद जी रानी कोठी मोतिहारी का घोड़ा, जिस पर सवारी कर रहे हैं बहुत ही अच्छे सवार सवार मनीष सिंह पैकौली गाजीपुर उत्तर प्रदेश से। और मैं बता दूं कि काफ़ी दिनों से एक घोड़ा ग्राउंड में तो दिख रहा था, लेकिन बहुत जगह काम नहीं किया। लेकिन अभी हाल ही के दिनों में ये घोड़ा जहां भी रेस में गया है, अपना जाल जलवा कायम किया है, अपना रुतबा दिखाया है। और सवार मनीष सिंह ने ये बता दिया है कि कोई भी चौताला घोड़ा हो, हमसे बाहर नहीं जा सकता है। यही सुरंग कलर का घोड़ा है और अभी हरदी मेला में रानी कोठी के घोड़े का दबदबा है। पूरे पूरे मेले में चर्चा का विषय बना हुआ है। और भी रानी कोठी के कई घोड़े मेला में पहुंचे हुए हैं। आगे की वीडियो में वो भी दिखाई जाएगी, उस पर सवार कौन है और कौन सा घोड़ा है। अभी इस घोड़े का चलावा देखिए और इस घोड़े में जो पावर है, आप सभी लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि रानी कोठी का ये सुरंग कलर का घोड़ा आपके नज़र में कैसा काम कर रहा है सवार मनीष सिंह के हाथ में। और भी बहुत सारे मेला और रेस लगे हुए हैं। एक तो 17 फरवरी 2024 को 12 गहमर गाजीपुर उत्तर प्रदेश में रेस का आयोजन है, उसमें भी आप अधिक से अधिक संख्या में पहुंचिए और रेस का मान बढ़ाइए। अभी फ़िलहाल में 10 फरवरी 2024 को हरदी मेला में रेस का आयोजन है, यहाँ पे पहुंचिए और मेला के मान को बढ़ाइए। उसके बाद जो उत्तर प्रदेश और बिहार का एक जाना माना मेला बाबा बरमेश्वर नाथ की नगरी ब्रह्मपुर में लगने वाला है, उसका भी इंतज़ार कीजिए, तैयारी में लगे रहिए। और जो लोग हमसे नहीं जुड़े हैं हमसे जुड़ते रहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।